लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल ये कह दिया जाए कि आपकी हत्या होने वाली है तो आप पैनिक हो जाएंगे आपकी बोड़ी में से अलग-अलग प्रकार के वाइब्रेशन्स निकलेंगे एक भई का माहोल होगा ठीक ऐसा ही माहोल जैसा आज हमारा है करोना वाइरस को लेकर मारने वाले के प्रती दुरभावना आएगी और मृत्यू के पश्चात यदि कोई आपका मास खाएगा तो क्या आपको लगता है उसके साथ कुछ नहीं होगा करोडो पशो की बद्दुआ लेकर अपना पेट भरने वाला मानव यदि ये सोचता है कि उसके साथ कुछ नहीं होगा तो वो बहुत बड़ी गलत फेमी में जी रहा है गौर से सोचिए मासूम जीव के हत्या कर यदि एक व्यक्ति अपना पेट भरेगा तो उस व्यक्ति का दिमाग कैसा चलेगा ये कहवत से तो हर कोई वाकिफ है जैसा खाये अन वैसा हुवे मन इंसान जब मास का भक्षन करता है तो अन गिनत बिमारियों के साथ ऐसे अनेक बुरे विचारों का भी जन्म होता है जो ना सिर्फ उसके लिए बलकि पूरे विश्व के लिए खतरनाक होते है अनेक शास्त्रों में हिंदू शास्त्रों में भी मासाहरी भोजन का मनाव किया गया है क्योंकि ऐसे भोजन के बाद मनुष्य हिंसात्मक विचार करने लगता है और विचारों की ताकत इतनी ज्यादा होती है कि व्यक्ति जैसा विचार करता है ठीक वैसा ही वातावरण उसके आसपास बनता जाता है कहते हैं एक गंदी मचली पूरे तालाब को गंदा कर देती है ठीक वैसे ही एक बुरा विचार पूरा वातावरण खराब कर देता है आज चीन के अनेक लोगों में अमेरिका के नागरिकों के प्रती नकारात्मक विचार चल रहे होंगे और अमेरिका में अनेक लोग ये इच्छा करते होंगे कि चीन समाप्त हो जाए ऐसा ही कुछ भारत पाकिस्तान में भी चलता है जिसकी वज़े से अनेक आतंकवादी घटन यह हैं विचारों की ताकत। व्यक्ति शाकाहरी भोजन खाएगा तो सकारात्मक सोचेगा और दुनिया सकारात्मख बनती जाएगी। यदि व्यक्ति मासट का भक्षिन करेगा तो दुनिया में क्या क्या हो रहा है वो तो आप देखी रहे है। आपके हाथ में है।